एंड्रोइट मोबल की मदद से अगर आप हटारागा गेम और एप्लिकेशन बनाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को साथ में घंटी बटन को याद करके प्रेश करतीजेगा क्योंकि जब ही निया वीडियो अप्लोड करेंगा तो तुरह इंदी आपके म दोस्तो वीडियो को स्टार्ट मारते हैं तो दोस्तो यहां पर देखी यह रहा इसका आइकॉन और लोडिंग 20 लोडिंग डिजाइन ठीक है तो यह यह है प्रोजेक्ट और दोस्तो यहां पर देखे आपको यहां पर कुछ भी करने का जोरूरत नहीं है दोस्तो ठीक है सब सब से पहले दोस्तो मैं आपको यह प्रोजेक्ट रन करके दिखा देता हूं उसके बाद में आपको बताऊंगा कै programming when you have पे मैं सबसे पहले यह जो प्रोजेक्ट है इसको आपको इंस्टॉल करके मैं दिखा देता हूँ दोस्तों यह किस तरह का है उसके बाद मैं आपको बता दूँगा जो भी डिजाइन आपको पसंद है उसको आप कैसे ले सकते हैं तो यह स्कैन हो रहा है है दोस्तों यहां पर तो हम इसको यहां से ओपन करता है तो ओपन करते हैं दोस्तों आप यहां पर देख लिजिए यहां पर देखिए आपको मैं थोड़ा सा पर देख लीजिए थोड़ा सा में पास लग देख तो आपको ठीक है वीडियो का quality ज़्यादा कर लीजिए दोस्तो तो आपको आच्छे से यह दिखाई देगा और आपको समझ में आ जाएगा यह किस टाइप का है दोस्तो इसका नीच्चे आपको जो text text दिया गया है यह text का हिसाब से ही आप इसे पहचान सकते हैं जो किसका क्या नाम है तो उसी नाम का हिसाब से ही आप इसको add कर सकते हैं दोस्तो यह जो है इसको add करना बहुत ज़्यादा असान है बहुत ज़्यादा easy है जो भी design आपको यहाँ पे पसंद है और आप उस design को अपना project में apply करना चाह ना है कोई भी linear को आप changes ना करें custom भी हुए चला जाएए यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी linear दिया गया है तो कोई भी linear का id change ना कर दोस्तों इसे समझना बहुत ज़्यादा easy है आप यहाँ पर more block जो लिखा गया है इसका पर click कर दीजिए तो यहाँ पर दो block बनाया गया है ठीक है अभी चलते है main activity में तो यहाँ पर चल दिए activity on activity create का पर हम click करेंगे दोस्तों यहाँ पर देख लिए यहाँ पर सब पहले से भी बना हुआ है ठीक है यहाँ पर जो नाम दिया गया है यह main चीज है जो भी नाम आपको यहाँ पर show कर रहा है screen पर ओ में चीज है ठीक है आप यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर more block का पर click करेंगे तो आपको यह मिल जाएगा ठीक है यह भी LD दोस्तों मतलब मैं यह बोल रहा था इसको मैं back करता हूँ अगर आपको इन में से कोई भी एक design को अगर आपको pick करना है ठीक है इन में से यहाँ पर बहुत सारे design है इन में से कोई भी एक design को design को अगर आप अपना project में apply करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको उसका जो नाम है वो पता करना पड़ेगा उसका नाम क्या है है इसका जो नाम है वो नाम क्या है यहां पे नीचे आपको दिया गया है लाइन बाइन इस तरह जो दिया गया है आपको य जो भी नाम आपने select किया है, सिर्फ उसी को रख दीजिए, अगर आपने एक ही नाम को select किया है, तो सिर्फ आप उसी को रख दीजिए, उसको रखने के बाद लोस्तOP आप बाकी नाम को हटा दीजिए, ठीके, जो भी नाम आपको मतलब पता लग जाएगा, जो मेरे को इसको रखना है इसको यह सभी को हटा देना है तो सरफ उसी को ही रखिए और बाकी सब को आप हटा दीजिए तो यह देखे दोस्तों मैं यह बाकी जो है इसको मैं क्या करूँगा यहां से delete कर देता हूँ ठीक है तो मैंने यह बाकी को delete कर दिये और यहां पर मैंने सिर्फ एक ही रखा है तो अभी मैं इसको back करता हूँ दोस्तों और back करने के बाद हम इसको दुबरा run करके और देखेंगे हम इसको दुबरा नया से install करेंगे और देखते हैं तो जो भी दोस्तों जो भी आपको loading बार पसंद है उसका नाम पता करना पड़ेगा आपको सबसर पहले नाम पता होने के बाद आप उहां पे लिख दीजिए लिख सकते हैं या फिर आप उहां से हटा भी सकते हैं यह project मैं upload कर दूँगा इसके चर्फ green में दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं मैंने एक ही नाम उहां पे दिया है तो इसलिए यहां पे सिरफ एक ही loading बार यहां पे show कर रहा है आप यहां पे screen पे देख सकते हैं ओके तो यहां पे मैं बाकी का इसको मैं add कर देता हूं दोस्तों ठीक है तो जो भी आपको loading बार पसंद है उसका नाम आप पता कर लिजी इसके अंदर लिखा गया है copy करके आप यहां पे paste कर सकते हैं या फिर आप इधर से हटा सकते हैं add कर सकते हैं ठीक दोस्तों यह project में share कर दूँगा sketchr green में उसके अंदर से आप download कर सकते हैं और अगर आप नया है download करना जानते नहीं है तो वीडियो का description में चेक कीजिए आपको वहां पे एक YouTube वीडियो का link मिलेगा आप उस वीडियो को देख लेंगे तो आप आपको पता लग जाएगा आप यह project को कहां से डाउनलोड कर सकते हैं कैसे डाउनलोड कर सकते हैं sketchr WAI में कैसे import कर सकते हैं यह सभी चीज़ों के बारे में पता लगा नहीं किले दोस्तों अगर आप इस project को डाउनलोड करना चाहते हैं जिन भाई लोगों को पता नहीं है उनके लिए description में एक YouTube वीडियो का link है ठीक है आपको उस वीडियो को जागे देख लेजिए E-Wati-Share नाम से बहुत सारे application play store में available है आप उसकर download करके उसके अंदर से project को download कर सकते हैं आसान तरीके से क्योंकि मैं सारा project जो भी मैं भीडियो में दिखाता हूं वो सभी project को मैं Eskaad Share application में upload कर देता हूं तो इसके share का बहुत सारी application है तो आप download कर लीजिए तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो like कीजिए share कीजिए अपना दोस्त लोग सभी के साथ और हमारे channel को subscribe कर लीजिए साथ में घंटी बटम को याद करके फ्रेस कर दीजिएगा क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह का interesting वीडियो इसी चैनल में upload करते रहता हूँ टाइम पे आपको notification मिल जाएगा जबी मैं कोई नया वीडियो upload करूँगा तो बस दो तो मैं उम्मीद क्या बोल रहा हूँ तो ठीक है बाइबाई